तो आपको पता है कि भाई बहुत से बच्चे इस बार back आई है, बहुत से बच्चों की, बताया जा रहा है कि 30% बच्चों की, मतलब 100 में से 30 बच्चे की back आई है इस बार। अभी इस वीडियो में हम आपको क्लियर करेंगे कि स्नातक तृतीय वर्ष में पुनर्मूल्यांकन की मांग, मतलब स्क्रूटनी, मतलब रीचेकिंग जो होती है कॉपी, उनकी मांग की जा रही बच्चों द्वारा। धरना प्रदर्शन हुआ है कल, तो जो सेकंड ईयर के बच्चे हैं उनका भी यही शिकायत है, उनकी भी हम आपको वीडियो जल्दी डाल देंगे, लेकिन इसी में हम थोड़ा सा क्लियर कर दें, उस वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सेकंड ईयर के बच्चे भी धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, अमर उजाला में है आज के, आप चेक कर लेना। तो इसमें इसके बारे में आपको बताते हैं, उसके बारे में थोड़ी सी बात डिस्कस कर लेंगे कि क्या कुछ अभी हालात चल रहे हैं। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनका भाई back आया है और वो सोच रहे हैं back form भरने की, तो भाई जब तक ये स्थिति क्लियर नहीं होने की back form नहीं आने की, क्योंकि मान के चलो back form आ गए और आपसे पैसे ले लिए और बच्चों ने हंगामा कर दिया कि भाई हमारा तो जो है ऐसे ही प्रमोट करो क्योंकि हमारा हम तो फेल हो ही नहीं सकते, हमें तुमने back लगा दी, तो फिर ऐसे में रिफंड वाला सिस्टम फिर आएगा और फिर ये जो है लंबा प्रोसेस बन जाएगा। तो पहले ये क्लियर हो जाएगा कि भाई सबकी कॉपी में किस तरीके से है। मान के चलो सौ के सौ कॉपी है, सौ में से उन बच्चों की निकाल ली जाएगी जिनको डाउट है कि भाई मेरा तो back आ ही नहीं सकती, वो चेक कराएंगे। उनकी अगर दिक्कत मान के चलो तैंतीस उन तैंतीस नंबर उनके हैं या फिर तीस नंबर उनके हैं, आने उनके थे पचास नंबर, तो उनको चेक करने के बाद तो फिर सारी कॉपी दोबारा से चेक होंगी, ठीक है। उसके बाद जल्दी से ये काम पूरा होकर सारी कॉपी दोबारा चेक होने के बाद रिजल्ट जारी होगा और तब जाके आपके back form आएंगे। जितना टाइम इस चीज़ में लगेगा उतने back form लेट होंगे। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय में स्नातक द्वितीय और तृतीय वर्ष में फेल हुए छात्रों ने सोमवार को धरना प्रदर्शन किया। उन्होंने विश्वविद्यालय के मूल्यांकन पर सवाल उठाते हुए दोबारा से अपनी कॉपियों की जांच कराने की मांग की। शाम तक छात्र कुलपति कार्यालय के बाहर धरने पर बैठे रहे। विश्वविद्यालय की ओर से आरटीआई यानी सूचना के अधिकार मतलब राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत अपनी कॉपियों को लेने और चुनौती मूल्यांकन कराने की बात की गई। इसमें छात्रों का कहना था कि वह तीन सौ रुपये नहीं दे सकते हैं, मतलब अगर आप पूरे मतलब दोबारा से मूल्यांकन कराते हो, री वैल्यूएशन कराते हो अपनी कॉपी का, तो कुछ फीस मांगी जाती है। तो उसी को बोल रहा है कि भाई हम तीन सौ रुपये नहीं देंगे, हमारा जो है मूल्यांकन गलत आपने करा है। और एक बच्चा कहता तो उससे तीन सौ रुपये लेते, लेकिन जब वहाँ पूरी भीड़ चली गई तब किससे तीन, तब उन्हें बोलेंगे ना कि भाई हमारी तरफ से अगर गलती हुई है तो गलती के तीन तीन सौ रुपये हम क्यों दें। तो उन्होंने बगैर किसी शुल्क के मूल्यांकन की मांग की है। वहीं इस संबंध में विश्वविद्यालय प्रशासन ने छात्रों की मांग पर विचार करने का आश्वासन दिया है। तो आज या कल में इसका भी निर्णय आ जाएगा, कॉपियां वगैरह चेक होंगी। अगर कॉपियों में मान के चलो तीन कॉपी किसी ने निकलवाई और चाहे चार निकलवाई या पांच निकलवाई, जो बच्चे आगे उसमें रहेंगे कैंपेन में, तो फिर सबकी कॉपी दोबारा से चेक करने का आदेश दिया जाएगा और फिर से जो रिजल्ट है होल्ड पे रहेगा। शायद रिजल्ट डाउन भी किया जा सकता है आपका, हटा लिया जा सकता है वेबसाइट से। जैसे ही अपडेट मिलेगी तो आपको सूचित करेंगे। एक पता है क्या गड़बड़ हुई है, अगर सेकंड ईयर में मतलब फ़र्स्ट ईयर में तो कोई प्रमोट हो गया है और सेकंड ईयर में आपके आए हैं नंबर इतने कि भाई आप back हो तो फ़र्स्ट ईयर में भी आपकी back है, क्योंकि उसी के बेस पे फ़र्स्ट ईयर के नंबर दिए गए हैं। अब अगर सेकंड ईयर में back हो, फ़र्स्ट ईयर में आपकी back है, तो कुछ बच्चे बोल रहे हैं फ़र्स्ट ईयर में तो हमसे पेपर करा लेते, तुम पेपर का क्यों नहीं कराए। तो ऐसे में क्या है भाई, फ़र्स्ट ईयर भी back है, सेकंड ईयर भी back है। अगर ऐसा बच्चा कॉलेज में जाके पूछ रहा है, हमसे भी कुछ बच्चों ने पूछा, तो हमने कहा भाई सेकंड ईयर के जो है back पेपर दोबारा से भर जाएंगे, फर्स्ट ईयर में आपको कुछ नहीं करना है, क्योंकि यही हमारा लॉजिक जो है यही कहता है भाई कि सेकंड ईयर में आपको करना पड़ेगा, सेकंड ईयर में पास हो गए तो फर्स्ट ईयर में नंबर दे दीजिएगा। लेकिन कॉलेज में क्या बता रहे हैं, कॉलेज में बता रहे हैं कि भाई आपको जो है दोबारा से पेपर देने पड़ेंगे सारे, मतलब जो बीए में अगर आपकी back आई है सेकंड ईयर में तो सारे के सारे पेपर दोबारा करने पड़ेंगे, फर्स्ट ईयर भी दोबारा करनी पड़ेगी और सेकंड ईयर भी, जो कि हमारे हिसाब से सही नहीं है। आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको इस चीज़ इस बारे में क्या लगता है, क्या दोबारा से फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर होगी, ठीक है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Group की लिंक है, ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जैसे ही छोटी मोटी अपडेट पता चलते चलती रहेगी वहाँ पे बता देंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की भी लिंक है, ज्वाइन वो से एक बार दिन में विजिट कर लिया करो, क्योंकि जितनी भी सारी अपडेट है वहाँ पे डालते हैं। शाम को मिलते हैं फिर जो न्यूज़पेपर की अपडेट होते हैं सारी अपडेट कंबाइन करके, ठीक। तो भाई इस वीडियो में यही, बाकी कल फिर बात करते हैं नई न्यूज़पेपर से अपडेट के बारे में। अगर बीच में कोई न्यू नई अपडेट आती है उसके बारे में आपको साथ के साथ वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा और पोस्ट के माध्यम से।